नमस्कार दोस्तों, Tasty Food With Riya में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही टेस्टी हेल्दी से आटे डोसे की रेसिपी। बहुत ही यूनिक है, बहुत ही डिफरेंट है और इतना टेस्टी जालीदार क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार होगा, आप यकीन नहीं करेंगे कि आपने इसे आटे से बनाया है। तो दोस्तों आज की जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा यूनिक होने वाली है, तो आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर देना और ऐसी ही रेसिपी पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू और उसे छील कर अच्छे से ग्रेट कर लेना है। हाँ, हमें आलू बॉईल करने की भी ज़रूरत नहीं है, कच्चे आलू से ही हम ये डोसा बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही बारीक बारीक ग्रेटर से हमें ये ग्रेट करना है और ऐसे पतले वाले लच्छे बना लेने हैं। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप गेहूं का आटा और उसी से नापकर आधा कप मैं मिक्स कर रही हूँ इसमें बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो उसे मिक्सर ग्राइंडर में चलाकर बारीक कर सकते हैं। अब उसी कप से नापकर मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है। उसे अच्छे से पहले लम्स ख़त्म होने तक मिक्स कर लेते हैं। धीरे धीरे करके पानी डालेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी और उन्हें ख़त्म करने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो अब दोबारा मैं एक कप और पानी डाल रही हूँ और इसे फिर से मिक्स करेंगे। यानी कि डेढ़ कप आटा और सूजी के लिए मैंने यहाँ पर तीन कप पानी का यूज किया है। आप मेजरमेंट अपने किसी बर्तन के हिसाब से जिससे भी कर रहे हैं उस हिसाब से ले सकते हैं। तो देखिए अच्छे से गुठलियाँ मिलने तक हम इसे मिक्स करेंगे। फिर लास्ट में मैं इसमें तीसरा कप पानी भी ऐड कर दूंगी। तो बहुत ही रनिंग सा बैटर हमें चाहिएगा, बहुत पतला बैटर हमें बनाना है। अगर आपको पानी दो चार चम्मच एक्स्ट्रा भी लगे तीन कप से तो वो भी ऐड कर सकते हैं आप, यानी कि बैटर की थिकनेस के हिसाब से। इसमें मैंने डाली है तीन चार लाल मिर्ची को बारीक चॉप करके, दो तीन चम्मच बारीक हरा धनिया कटा हुआ, एक इंच अदरक को ग्रेट करके डाला है मैंने। और यहाँ पर यानी कि खटास के लिए मैंने ली है यहाँ पर एक नींबू का रस। आप चाहें तो दही भी यूज कर सकते हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग अब इसमें हम डालेंगे नमक। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब जीरा। जीरे से भी इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत ही टेस्टी डोसा हमारा ये बनकर तैयार होता है। तो चलिए इसे रख देते 5 मिनट रेस्ट करने के लिए, तब तक बना लेते हैं एक चटपटी सी चटनी। यहाँ पर तीन मैंने हरी मिर्ची को काट लिया है मोटा मोटा आधा इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा हरा धनिया डंठल सहित एक टमाटर को मोटा मोटा काट कर लिया है और दो चम्मच के करीब मैंने यानी कि भुजिया सेब ली है और एक चम्मच जीरा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा नींबू का रस। आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते हैं तो एक चम्मच दही ऐड कर लें, उससे भी अच्छी खट्टी चटनी हमारी बनकर तैयार होती है। इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी सी और चटपटी चटनी हमारी ये बनकर तैयार हो गई है। अब इसे हमें किसी कटोरी में निकाल लेना है और ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छे से सारी चटनी को हमें यूज के लिए अपनी कटोरी में रख लेना है। तो चटनी को मैंने अच्छे से निकाल लिया है। अब इसमें लगाएंगे एक तड़का। यहाँ पर ऑयल को गरम किया है, आधा चम्मच डाला है मैं राई और तीन चार कड़ी पत्तों को यानी कि तोड़कर डाल दिया है और ये तड़का हम डाल देंगे अपनी चटनी पर। बहुत ही टेस्टी और चटकारेदार चटनी हमारी बनकर तैयार हुई है। ये डोसे के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप चटनी नारियल से भी बना सकते हैं। तो देखिए ये बैटर भी हमारा 5 मिनट रेस्ट कर लिया है, अच्छे से फूल गया है। यहाँ तवे को अच्छा सा गरम करेंगे पहले और हाई फ्लेम पर गरम करने के बाद इस पर पानी छिड़क के तवे को अच्छे से सेट करेंगे, जिससे कि इसका टेम्परेचर हल्का सा लो हो जाए। और फिर हमें बैटर को चलाना है, क्योंकि आटा और सूजी नीचे बैठ जाता है तो बार-बार इसे चलाकर ही लेंगे। तो देखिए अब इसे पतला पतला इस तरीके से करछी में भरकर हम चारों तरफ फैलाएंगे और अच्छी सी जालियां बनकर हमारी यहाँ पर तुरंत तैयार होंगी, क्योंकि फ्लेम को हाई रखना है फैलाते टाइम। और जैसे ही सारा बैटर फैला दे उसके बाद फ्लेम को हमें मीडियम कर लेना है। तो देखिए जब क्रिस्पी सा डोसा ऊपर से हल्का सा हमारा यानी कि सिक जाए तब इस पर हमें ऑयल स्प्रेड करना है। हल्का हल्का ऑयल लगाएंगे जिससे इसकी जालियों के अंदर भी ऑयल अंदर तक जाएगा और डोसा हमारा दोनों ही साइड से क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो दोस्तों आप ये रेसिपी नॉन स्टिक तवे पर ही यूज करें। नॉर्मल जो चपाती के लिए तवा यूज करते हैं उस पर ये डोसा चिपकता है, तो इसे आप नॉन स्टिक तवे पर या डोसा के लिए आप जो तवा यूज करते हैं उस पर ही बनाएं। तो देखिए अच्छा सा क्रिस्पी ऊपर से हमें दिखने लग गया है। अब इसे पलट कर हम उठा लेते हैं। बहुत ही आसानी से ये डोसा बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें आटे का यूज किया है और आटा हमारे लिए हेल्दी होता है। आप चाहें तो इसमें यानी चावल का आटा भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए फिर से तवे को प्री हीट करना है, पानी डालकर उसे अच्छे से सेट कर लेना है, टेम्परेचर जिससे लो हो जाए। दोबारा से डोसा फैलाएंगे और इस तरीके से फैलाकर अच्छे से कवर कर लेंगे। और जैसे ही डोसा ऊपर से हल्का सा सिक जाएगा उसे इस तरीके से चारों तरफ घुमाते हुए हमें सेकना है, जिससे कि जो आंच है वो चारों तरफ अच्छे से लगे। और थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड करेंगे चारों तरफ ही, जिससे जालियों में ऑयल जाएगा और अंदर तक डोसा हमारा बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो देखिए अच्छा सा क्रिस्पी दिखने लग गया है, ऊपर से जालियां भी दिख रही हैं। तो फिर से हम डोसे को पलटते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें डोसे को अच्छे से चारों तरफ से उठाते हुए पलट लेना है। तो है ना बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली रेसिपी। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में, सुबह के नाश्ते में, शाम के स्नैक में, जैसे भी आप पसंद करें सर्व कर सकते हैं और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यूनिक सी ये रेसिपी बनकर हमारी तैयार हुई है। तो अपनी कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।